नमस्कार दोस्तों, swagat hai aapka mere YouTube channel par. Aaj hum batayenge pipal ke ped ke patton के और छाल के फ़ायदे। पीपल वैसे तो हमारी आयुर्वेदिक दृष्टि से बहुत ही आयुर्वेदिक है और इसका हमारे ग्रंथों में भी उल्लेख मिलता है। तो बताया जाता है दोस्तों कि pipal के पत्तों से हम अपने रंग को भी निखार सकते हैं, इसके इतने सारे फ़ायदे हैं। अगर हम किसी भी तरीके से रोज़ pipal के पत्तों को सुबह अपने फेस पे लगाते हैं पीस के लेप बना के फेस पैक की तरह, तो हमारा रंग कितना भी डार्क हो तो इससे बहुत जल्दी गोरा हो सकता है, साफ़ हो सकता है, निखर सकता है। और यहाँ तक कि दोस्तों हमें किसी भी प्रकार का सूजन है तो भी हम अगर इसके पत्तों को थोड़ा गर्म करके उस जगह पे बांधते हैं कपड़े की कॉटन की पट्टी की मदद से तो आराम पड़ता है, या इसका पीस के लेप उस जगह पे लगाते हैं तो उससे भी आराम पड़ता है, मिलता है। pipal के पत्तों को हम रेगुलर पानी में मिक्स करके पीते हैं, पीस के एक पत्ते को, जो बारीक पत्ते होते हैं छोटे-छोटे, तो इससे हमारा खून भी साफ़ होता है और हमें सांस लेने में भी जो तकलीफ़ होती है तो pipal के पेड़ की जो छाल होती है उसको हमें निकाल के बारीक चूर्ण बनाकर उसका पानी उबाल कर पीने से हमारी सांस की समस्याएं भी आराम पड़ता है। यहाँ तक कि दोस्तों अगर हमें दमे की शिकायत है तो हमें pipal के पत्तों का रस निकाल के दूध में उबाल के, pipal को पत्तों को भी उबाल सकते हैं, उबाल के अगर हम पीते हैं तो हमें दमे में बहुत ज़्यादा आराम पड़ेगा। अगर हमारी दांतों में समस्याएं हैं तो हमें pipal के की डगार तोड़ के, यानी थोड़ी सी लकड़ी होती है pipal के पत्तों में, वो हमको तोड़ के उससे मान दातुन करने से हमारे दांतों की बहुत सारी समस्याएं ठीक होंगी। और हम इसका एक पेस्ट भी तैयार कर सकते हैं। अगर हम 20 ग्राम, 10 ग्राम या 20 ग्राम उसकी छाल ले लें pipal की, जो उसके बड़े पेड़ की उसमें पाई जाती है जड़ के बीच वाले हिस्से में, और 10 ग्राम कत्था और 2 ग्राम काली मिर्च से इससे हम मंजन तैयार करेंगे। ऐसा मंजन हम अपने दांतों पे लगाते हैं तो जल्दी हमारे दांतों के कीड़े और दांतों में जो भी समस्याएं होती हैं वो सब ठीक हो जाती हैं। यहाँ तक कि pipal हमारे लिए हर तरीके से बहुत उपयोगी है। लोग, लोगों को pipal अब इसीलिए पूजनीय बताया गया जिससे लोग इसको ना काटें। इससे हमें इतनी ऑक्सीजन होती है, हज़ार पौधों के बराबर ये एक pipal हमें ऑक्सी अच्छी ऑक्सीजन देता है, बिल्कुल प्यूरीफाई करके। तो पहले लोग बोलते थे घर में pipal लगाना अशुभ होता है, तो अगर आप घर में ज़मीन में pipal लगाना अशुभ होता है, गमले में pipal लगाना बिल्कुल भी अशुभ नहीं होता है। आप चाहें तो अपने घर के गमले में लगाएं और इसके फ़ायदे लें। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।